राजस्थान में पिछले कई सालों से एक कुरीति चालू है जिसका नाम है मौताणा। मौताणा का मतलब होता है कि एक शव को लेकर प्रदर्शन करना जब तक आपकी डिमांड पूरी नहीं हो जाती, जो कि मोस्टली एक पैसों की डिमांड होती है। लेकिन अब राजस्थान सरकार इस कुरीति को रोकने के लिए एक कानून लेकर आई है जिसका नाम है honour of the dead body bill, जो राजस्थान की विधानसभा में पास हो चुका है। ये विधेयक लाना क्यों जरूरी था? क्योंकि ये कुरीति, मौताणा की जो परंपरा है, ये लगातार बढ़ती जा रही थी और इसमें सरकार को भी काफी प्रॉब्लम्स आ रही थी। तो ये मौताणा की परंपरा किस तरह से सरकार के लिए एक बड़ी प्रॉब्लम बनती जा रही थी और क्यों इसे कंट्रोल करना जरूरी था और इस नए कानून में क्या प्रावधान रखे गए हैं, इन्हीं सब पॉइंट्स को आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। मेरा नाम है doctor Mahipal Singh Rathore, pathfinder channel में आप सभी का स्वागत है। अगर आप मेरे लेक्चर्स के अपडेट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो इस टेलीग्राम चैनल पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। अब अगर आप स्टेट पीसीएस या आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको मालूम होगा कि इस तरह की कुरीतियां सोशल इश्यूज के अंदर काफी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो दोस्तों, UPSC की प्रिपरेशन के लिए pathfinder की टीम आपके लिए उड़ान बैच लेकर आई है, जिसमें आपको UPSC का पूरा सिलेबस 900 प्लस आवर्स की लाइव क्लासेस में कंप्लीट करवाया जाएगा और ये कोर्स केवल आठ हजार रुपए में आपके लिए अवेलेबल है। This is India's most affordable UPSC course और यहां पर आपको न केवल लाइव क्लासेस बल्कि टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, टॉपर्स के सेशंस भी मिलेंगे और ये कोर्स आपको इस प्राइस पर अवेलेबल होगा केवल इकतीस जुलाई तक। अगर आपको इसे ज्वाइन करना है तो नीचे पहले कमेंट में एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिए और आप हमारे कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं। अगर आप ऑप्शनल के भी कोर्सेज को अवेल करना चाहते हैं तो हमारा PSIR, geography, history and anthropology का ऑप्शनल स्टार्ट होने वाला है। इन सभी सब्जेक्ट्स को भी आप एट थाउजेंड की प्राइस में ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर जीएस का उड़ान बैच और ऑप्शनल दोनों को एक साथ यानी कि कंबाइंड रूप से आप अवेल करना चाहते हैं तो कॉम्बो Subscription ले लीजिएगा for fifteen thousand rupees, that is also available. तो इतने कम प्राइस में हम UPSC की प्रिपरेशन करवा रहे हैं ताकि देश का कोई भी स्टूडेंट इस UPSC एग्जाम या आईएएस एग्जाम में पैसे की कमी से वंचित ना रह जाए। लेकिन फिलहाल ये प्राइसेस केवल इस बैच के लिए हैं, नेक्स्ट टाइम के लिए जो बैच आएगा उसके लिए वो ये प्राइस नहीं रहने वाली है। There will be a price hike definitely, तो उससे पहले आप इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। अब बात करते हैं मौताणा परंपरा के बारे में। तो मौताणा, जिसके अंदर साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि मौत शब्द आता है, it means कि किसी की डेथ हो जाती है, तब उस डेथ का रीजन ये बताया जाता है कि सामने वाला जिम्मेदार है और उससे पैसा मांगा जाएगा। अब ये सामने वाला कौन हो सकता है? तो देखिए, पहली बात तो ये परंपरा केवल राजस्थान के ट्राइबल इलाकों में थी पहले। It it had started from the tribal areas. तो राजस्थान के जो दक्षिणी और पूर्वी इलाके हैं यहाँ पर काफी बड़ी ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है और ये परंपरा खास करके जो गुजरात और मध्य प्रदेश से सटे हुए इलाके हैं यहाँ पर काफी कॉमन थी। That this is the Mewar region, जिसको हिस्टोरिकली मेवाड़ कहा जाता है। तो उदयपुर और उसके आसपास के क्षेत्र में ये काफी एक पुरानी परंपरा थी। लेकिन इस परंपरा में होता क्या था, देखिए कुछ एग्जाम्पल्स के साथ आपको बताता हूं। मान लीजिए कि कोई महिला है, वो अपने ससुराल में रह रही है और वहां पर उसकी सांप काटने से मृत्यु हो गई। बहुत ही कॉमन है इंडिया के रूरल एरियाज में सांप काट जाते हैं, लोग मर जाते हैं।
लेकिन अब उस महिला के परिवार वाले आकर उसके ससुराल पक्ष से कहेंगे कि हमारी बेटी आपके घर पर थी, सांप आपके घर का था या आपके खेत का था, यू गिव अस मनी, अब आप हमें 1 लाख या 2 लाख रुपए दीजिए तब जाकर हम अपनी बेटी के शव का अंतिम संस्कार करने देंगे, नहीं तो हम उसके शव को लेकर यहीं बैठे रहेंगे आपके घर के या आपके गांव के सामने और आपको हमें पैसा देना पड़ेगा, आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। अब आपको शायद सुन के इस पर यकीन नहीं हो रहा होगा, but this is the reality, this happens even till this day. ये कुछ समय पहले का एक न्यूज आर्टिकल मैं बता रहा हूं। तो मैंने आपको सांप काटने का एक उदाहरण दिया, इट कुड बी एनीथिंग। मान लीजिए कि महिला घर के अंदर फिसल कर गिर गई, उसको चोट लग गई या उसकी मृत्यु हो जाती है तो भी मौताणा मांगा जाता है। अब देखिए ये तो थोड़ा ट्रिवियल सा इशू हो गया कि लोगों के आपस में परिवार के बीच में कोई पैसे का सेटलमेंट है, बट ये प्रॉब्लम अब धीरे-धीरे एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन में तब्दील होती जा रही है। कैसे? तो देखिए पहले जो एक इंटर फैमिली या इंटर ट्राइबल इशू था वो धीरे-धीरे सरकारी अधिकारियों या प्रशासनिक अमलों तक पहुंच रहा है। जैसे कुछ समय पहले की बात है कि एक निजी हॉस्प-, हॉस्पिटल में एक महिला का, महिला की डेथ हो जाती है। अब उस हॉस्पिटल से लोगों ने मौताणा मांगा कि आप हमें कॉम्पेंसेट करो, 8 लाख रुपए दो, तभी हम यहाँ से अपनी बेटी का शव लेकर जाएंगे, वरना यहीं पर बैठे रहेंगे, धरना प्रदर्शन करेंगे। फिर उसके बाद देखिए ये भी एक एग्जांपल है 2 साल पहले का, जब 2 व्यक्ति बैल खरीद कर लेकर जा रहे थे, उनकी किसी से कहा सुनी हो गई रास्ते में, उन्हें गोद तस्कर समझकर रोक लिया गया, जब उन्हें मारा गया पीटा गया तो एक की मौत हो जाती है, तो उनके परिवार वाले अगेन एक बड़ी भीड़ लेकर आकर बैठ जाते हैं and they jam the highway, और उसके बाद यहाँ पर मौताणा देना पड़ता है। इसके बाद अभी एक और केस आया था जिसमें पुलिस को यानी कि प्रशासन के लोगों तक भी तक को भी मौताणा देना पड़ा। तो हुआ यह था कि पुलिस कस्टडी में एक ट्राइबल व्यक्ति की मृत्यु हो गई, उसने आत्महत्या कर ली थी, लेकिन आरोप लगा कि पुलिस ने उसको मारा है। तो पुलिस वालों ने, पुलिस स्टेशन में जितना भी स्टाफ था, दे ऑल एग्रीड कि हाँ हम पैसे देंगे, 2 लाख 5 लाख 10 लाख रुपए हम देंगे, तब जाकर वो भीड़ वहां से हटी। आज के समय में मौताणा की ज्यादातर डिमांड ऐसे केसेस में होती है जहां एक्सीडेंट्स हो गए। अब आप जानते ही हैं कि भारत के अंदर एक्सीडेंटल केसेस कितने ज्यादा बढ़ रहे हैं। किसी का बाइक सवार का एक्सीडेंट हो गया तो मान लीजिए कोई दूसरी कार इन्वॉल्व थी या कोई दूसरा ट्राइबल व्यक्ति ही उस सामने वाली बाइक या गाड़ी पर इन्वॉल्व था, उससे मौताणा मांगा जाएगा। अगर वो नहीं होगा तो सरकार से मांगा जाएगा कि सरकार हमें कॉम्पेंसेट करे कि हमारा लड़का मर गया। और इसमें जो मेन पंचायती करने के लिए या पैरवी करने के लिए जो लोग आते हैं वो हैं कम्युनिटी लीडर्स, जिन्हें पंच कहा जाता है। अब ये पंच कैसे इन्वॉल्व होते हैं, आइए अगेन आपको एग्जाम्पल से समझाता हूं। मान लो कि एक लड़का है हाइपोथेटिकली रमेश नाम का, जो अपने किसी दोस्त सुरेश की शादी में उसके घर जाता है। तो मान लो कि रमेश एक गांव से निकलकर 10 किलोमीटर दूर पड़ोसी गांव में सुरेश की शादी में पहुंचा और वहां पर करंट लगने से उसकी मृत्यु हो गई। अक्सर आप देखते हैं कि यहाँ पर वायरिंग वगैरह ठीक से नहीं होती है शादियों में या कोई बड़े आयोजन में, वायर्स ऐसे ही लूज छोड़ दिए जाते हैं। सो लेट्स अज्यूम हाइपोथेटिकली कि रमेश की करंट लगने से सुरेश के घर पे उसकी शादी के दौरान मृत्यु हो गई। अब रमेश के गांव वाले या उसके गांव के पंच, वो लोग पूरी भीड़ लेकर जाएंगे, 100-200 लोगों की, सुरेश के गांव के बाहर धरना प्रदर्शन करेंगे, उसके घर के बाहर बैठ जाएंगे रमेश की लाश को लेकर कि जब तक तुम हमें पैसा नहीं देते तब तक हम यहां से नहीं उठेंगे। सुरेश के गांव के जो पंच हैं वो नेगोशिएट करेंगे, तो यहां से 5 लोग, यहां से 5 लोग, ये लोग डील ब्रोकरेज का काम करेंगे। तो ये दोनों पक्ष के वकील का काम करेंगे और आपस में नेगोशिएट करेंगे। तो ऐसा डिसाइड होगा कि सुरेश का परिवार 5 लाख रुपए देगा रमेश के परिवार को, और इस 5 लाख रुपए में से लगभग 10% तो ये पंच रख लेते हैं और उसके अलावा जो 20-30% पैसा है वो गांव में बांटा जाता है। तो सारा पैसा रमेश के घर वालों के पास नहीं जाता है, रमेश के घर वालों के पास लगभग 50% पैसा ही आता है, बाकी का 50% गांव और पंचों के बीच में बांट दिया जाता है। And on the other hand जो सुरेश का घर है, तो ऐसा नहीं है कि सारा पैसा सुरेश के पिताजी देंगे, सुरेश के पिताजी को भी 50% पैसा देना होता है, बाकी 10-10% पैसा उसके मामा, उसके चाचा, उसके रिश्तेदार या उसके गांव के अड़ोसी पड़ोसी मिलकर देंगे। क्योंकि कई बार ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी मानी जाती है कि भाई साहब आपके गांव में अगर करंट से मृत्यु हुई है तो आप सबकी जिम्मेदारी थी, तो वो उसके हिसाब से तय किया जाता है कि किसकी कितनी कलेक्टिव और कितनी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब एक नजर से आप देखोगे तो ये एक तरह का ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म हो गया, लेकिन बात यह है कि ये इतना सिंपल नहीं है। इसमें क्या होता है कि कोई ज़्यादा पैसे मांग लेता है, कोई कम मांग लेता है, और ये कोई जुडिशियल इसके अंदर कानून नहीं चलता है, कोई लिखित कानून नहीं है, कुछ नहीं है, जिसकी जो मर्जी है उतना पैसा मांग लिया। और कई बार सामने वाले लोग, मान लो सुरेश बहुत ही गरीब है, वो पैसा नहीं दे सकता है, तो उसको अपना घर बेचना पड़ेगा, गिरवी रखना पड़ेगा, या फिर कहीं ना कहीं से उधार मांगकर पैसे देने पड़ेंगे। So it is a bad practice. अब मान लो कि यहाँ पर सुरेश का परिवार कह देता है कि सर हमारे पास पैसा नहीं है, ना ही हम पैसा देना चाहते हैं, और हमारे पास है भी नहीं पैसा, तो हम चाहें तो भी नहीं दे सकते। तो ऐसे में रमेश की तरफ से 100-200 लोग आएंगे और चढ़ोतरा करेंगे सुरेश के गांव और घर पर, तो उसका घर जला दिया जाएगा, जो भी उसकी संपत्ति है उसको लूटने की कोशिश करी जाएगी। So they attack and destroy the homes of the people जो मौताणा देने से मना कर दें। तो ये एक बहुत बड़ी लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम कर देता है। अच्छा, यहां पर अब पुलिस और प्रशासन कैसे इन्वॉल्व होते हैं? तो अब मान लो कि वो 200 लोग धरना देकर बैठे हैं सुरेश के गांव में, तो ऑफकोर्स पुलिस भी इन्वॉल्व होगी, लेकिन ये देखा जाता है कि पुलिस भी यहां पर आकर एक तरह से मध्यस्थ का ही काम करती है, क्योंकि पुलिस के पास ऑप्शन नहीं है कि वो 10 कांस्टेबल लेकर आए और 200 लोगों की भीड़ को हटा दे। ये 200 लोग जो हैं पुलिस पर चढ़ जाएंगे, और ये होता है रियलिटी के अंदर ट्राइबल एरियाज में that police is thrown out of the villages. तो इसीलिए पुलिस के पास भी यहाँ ज़्यादा ऑप्शन नहीं है। पुलिस क्या करती है कि मध्यस्थता करने की कोशिश करती है, वो जल्द से जल्द मामले को सॉल्व कराने की कोशिश करती है ताकि मामला ऊपर तक ना पहुंचे। तो ये सारी चीज़ें राजस्थान में पिछले कई सालों से चालू है, और ये प्रॉब्लम पहले जो ट्राइबल एरियाज में हुआ करती थी, अब ये अन्य कम्युनिटीज तक भी फैल गई है। तो not just tribal, this problem is spreading across all the communities of Rajasthan. तो मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है, उसकी किसी फैक्ट्री में डेथ हो जाती है। अब फैक्ट्री में डेथ हुई है तो ऑफकोर्स कुछ कॉम्पनसेशन होते हैं सरकार की तरफ से या फैक्ट्री ओनर की तरफ से, लेकिन उनको ताक पे रखकर अब लोग भीड़ इकट्ठा करके बैठ जाएंगे कि नहीं हमें तो फैक्ट्री से 50 लाख रुपए चाहिए, 4 लोगों को नौकरी दो इसके बजाय, इस तरह की डिमांड करते हैं लोग। और ये ट्राइबल ही नहीं, this has become a problem across all the communities now and it has posed serious law and order problem in front of the Rajasthan government. एक और प्रॉब्लम अब स्टार्ट हो चुकी है कि अब पंचों की बजाय लोकल पॉलिटिशियंस इस पूरे मौताणे के इशू में शामिल होना स्टार्ट हो गए हैं, और जहां भी ये छुटभैये नेता आ जाते हैं और प्रॉब्लम को बढ़ा देते हैं। पुलिस के लिए मेन इशू ये हो जाता है कि लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम आ जाती है, 100-200 लोगों की भीड़ किसी के घर के बाहर या किसी गांव के बाहर या कस्बे में बैठी है, अक्सर वो रोड को भी जाम कर देती है, तो ये ओवरऑल प्रॉब्लम है पुलिस के लिए। अच्छा, जहां पर कहीं पर थोड़ा बहुत भी सरकार का इन्वॉल्वमेंट है, मान लो रोड पे कोई गड्ढा है, उस गड्ढे के अंदर बाइक गिरने से किसी की मृत्यु हो गई, तो वहां पर लोग आकर सीधा गवर्नमेंट जॉब मांगते हैं कि भाई इस परिवार के बच्चों को गवर्नमेंट जॉब दी जाए, 1 करोड़ रुपए दिए जाए, इतने लार्ज सम्स ऑफ मनी मांगे जाते हैं। और सेटलमेंट कितने पे होता है? सेटलमेंट हो जाता है कि एक दूध की डेयरी या फिर एक राशन की दुकान मिल जाएगी आपको और 5 लाख रुपए सरकार दे देगी। तो इस तरह से भी सेटलमेंट होते हैं। बट जो डिमांड्स हैं वो आउटरेजियस सी डिमांड्स होती हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इन्हीं सब प्रॉब्लम्स को खत्म करने के लिए अशोक गहलोत सरकार ने तय किया है कि honour of dead body bill 2023 हम लेकर आ रहे हैं, जो dead body के साथ protest करने को अब पीनलाइज करेगा। तो पीनलाइजेशन क्यों जरूरी है? ताकि dead body का समय रहते क्रिमेशन हो। तो इस कानून के तहत अब अगर आपके परिवार के किसी व्यक्ति की मृत्यु हुई है तो उसका शरीर आपको लेकर उसे क्रिमेट करना, दफनाना, जो भी आपकी परंपरा है वो करना अब जरूरी है। अगर आप नहीं करते तो प्रशासन उस शरीर के साथ वो करेगा जो last rites कंडक्ट करनी होती हैं, पूरे सम्मान के साथ प्रशासन वो काम कर देगा। और आप ये नहीं कह सकते कि देखो हमारी लाश हमें नहीं मिली। मोर ओवर अगर इस बॉडी के साथ कोई protest करता है तो पांच साल तक की इसमें सजा का प्रावधान रखा गया है। तो ये बिल क्यों लाया गया? क्योंकि मौताणे की जो डिमांड्स हैं या फिर दूसरे protest हैं, not just related to tribal but even other protest, ये लगातार बढ़ते जा रहे हैं और एवरेज सात से आठ दिन तक लोग protest करते ही थे। दो हज़ार चौदह और अट्ठारह के बीच में ऐसे बयासी केसेस देखे गए जो पुलिस प्रशासन ने नोट किए। कई सारे केसेस तो छोटे-छोटे गांव के अंदर लेवल पर सुलझा दिए जाते हैं, बाहर तक आ ही नहीं पाते हैं। जिनकी न्यूज आती है, जिनकी रिपोर्टिंग होती है, इस तरह के बयासी केसेस देखे गए जिनमें तीस में पुलिस केस दर्ज हुआ। ठीक है, कई बार तो लोग पुलिस केस भी दर्ज नहीं कराना चाहते, जहां पर दर्ज हुआ वैसे तीस केसेस थे। दो हज़ार उन्नीस और तेईस के बीच में ये मामले तीन सौ छह cases and इक्यानवे police cases have been lodged. तो ये समस्या लगातार बढ़ती जा रही है। तो अब ये कानून लाकर सरकार ने कह दिया है कि अगर कोई family member dead body का पोजीशन नहीं लेता है तो उसे एक साल तक की सजा होगी या फाइन भी हो सकता है या दोनों चीजें होंगी। अगर आपने dead body ले ली और फिर उसके साथ आप protest करने, धरना प्रदर्शन करने बैठ गए तो दो साल तक का जेल और फाइन। अब कई बार ये होता है कि परिवार तो dead body को क्रिमेट करना चाहता है, लेकिन समाज के लोग, पंच या लोकल नेता आकर कहते हैं कि नहीं नहीं, dead body को तो हम जाने ही नहीं देंगे, इसको लेकर बैठे रहो, पैसा आएगा, कॉम्पेंसेशन आएगा, नौकरी मिलेगी तुम्हारे घर के बच्चों को। तो इसीलिए अगर कोई परिवार के अलावा किसी और व्यक्ति के द्वारा इस dead body का इस्तेमाल किया जाए तो उसे छह महीने से लेकर पांच साल तक की सजा दी जा सकती है। और मेजर इस बिल के अंदर यह भी बात कही गई है कि अब हर मृत व्यक्ति को राइट टू last rites यानी अंतिम संस्कार का अधिकार होगा। जो भी आपकी last rites हैं, चाहे वो दफनाना है, जलाना है, वो अधिकार एक dead body के भी हैं। सो इन इफेक्ट ये कानून राइट टू last rites को रिकॉग्नाइज करता है। इसके साथ ही डेड बॉडीज का प्रॉपर स्टोरेज, उनका डेटा का मेंटेनेंस या फिर जो डिस्पोजल है वो प्रॉपर तरीके से हो, इसके लिए भी प्रावधान रखे गए हैं। ऐसा नहीं कि सरकार dead body लेकर कुछ भी उसके साथ कर देगी, उसको बेच देगी। No, they can not do that. They have to cremate the body और बेरी द बॉडी, जो भी उसकी धार्मिक रीति रिवाज परंपराएं हैं उसके अनुसार। लेकिन इस पूरे बिल का एक ड्रॉबैक है। ड्रॉबैक ये था कि अगर कोई डेथ सही में अन्यायपूर्ण या अनजस्ट तरीके से हुई है तो उस केस में कॉम्पेंसेशन क्यों नहीं मिलना चाहिए। भाई मान लीजिए किसी मजदूर की मृत्यु हो गई क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर ने सही तरीके से उसको प्रोटेक्टिव गियर नहीं दिया और बिजली का काम करते हुए उसकी कहीं बिजली करंट लगने से मौत हो गई, तो वहां पर कॉन्ट्रैक्टर जिम्मेदार है, उस केस में क्या होगा? और अगर वो कॉन्ट्रैक्टर सरकार ही है तो फिर क्या होगा? तो देखिए सरकार का कहना है कि ऑलरेडी उसके लिए इंडस्ट्रियल लॉज बने हुए हैं। अगर इंडस्ट्रियल लॉ के तहत कोई नहीं आता है, यानी कि कोई रेगुलराइज्ड वर्कर नहीं है, तो उसके लिए भी केंद्र सरकार की एक स्कीम है, विक्टिम कॉम्पेंसेशन स्कीम। तो ये काफी एक वाइड स्प्रेड स्कीम है और इसके तहत मुआवजा मिल जाता है। तो ये जरूरी नहीं है कि dead body को लेकर आप मौताणा डिमांड करें। There are other ways to get the compensation. जैसे ये विक्टिम कॉम्पेंसेशन स्कीम जेन्युइनली उन लोगों की मदद करती है। मान लीजिए कोई रेप विक्टिम है, कोई एसिड अटैक का विक्टिम है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही है, कोई लोगों की डेथ हो जाती है, क्रॉस बॉर्डर फायरिंग जो कि अक्सर राजस्थान, पंजाब या कश्मीर जैसे इलाकों में बॉर्डर वाला एरिया है वहां पर कभी-कभी हो जाता है, मतलब पंजाब राजस्थान में इतना नहीं होता, कश्मीर में ज़्यादा बड़ा इशू है, but still victim compensation scheme के तहत इस तरह का कोई भी अगर विक्टिम है उसको कॉम्पेंसेट करने के लिए केंद्र सरकार ने प्रावधान बना रखा है। और ये मेनली जो आतंकवाद से क्राइम या आतंकवाद के तहत आने वाले जो विक्टिम्स हैं उनको ये बहुत स्कीम हेल्प करती है। ये स्कीम कैसे काम करती है तो ये इंपॉर्टेंट है UPSC एग्जाम के लिए। सेक्शन 357 ऑफ द सीआरपीसी ये हर स्टेट गवर्नमेंट को लामबंद करती है या पाबंद करती है कि आप केंद्र सरकार के साथ मिलकर एक अपनी स्कीम बना लो जिससे आपको विक्टिम्स को कॉम्पेंसेट करने के लिए पावर दिए जाते हैं। और फाइनल कॉम्पेंसेशन तय कौन करेगा ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी या स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी के पास यह अधिकार है कि वो कॉम्पेंसेशन को तय करे। अब फिलहाल honour of the dead body bill Rajasthan की विधानसभा में पारित हो चुका है, लेकिन अभी भी इसका विरोध जारी है। विरोध करने वाले मेन लीडर्स जो हैं वो ट्राइबल एमएलएज हैं and then the opposition BJP party. तो बीजेपी के ऑपोजिशन लीडर राज, राजेंद्र राठौड़ हैं राजस्थान में। इनका ये कहना है कि राजस्थान के अंदर जनरली कोई भी बॉडी को लेकर प्रोटेस्ट नहीं करता अनटिल अनलेस कोई बहुत अन्यायपूर्ण तरीके से मृत्यु हुई हो, तो ऐसे में सरकार ये हक उनसे छीन रही है। ट्राइबल एमएलएज या नेताओं का ये कहना है कि ट्राइबल समाज के अंदर ये एक तरीका होता था, लोग अपनी फाइनेंशियल सिक्योरिटी इंश्योर कर लेते थे। मान लो कोई लड़के की डेथ हो गई तो अब उसके परिवार में उसके बच्चे, उसकी वाइफ कैसे जीवित रहेंगे, तो उनके भरण पोषण के लिए इस तरह का ये इकोनॉमिक पैकेज होता था जो अब सरकार ने हमसे छीन लिया है। इसके कारण प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी। लेकिन यहाँ पर यह देखना होगा कि क्या हम एक लॉ एंड ऑर्डर में बिलीव करने वाली society है या नहीं। तो देखिए बेसिकली ये प्रॉब्लम इसलिए आती है क्योंकि भारत में अभी तक कोई बहुत बड़ा सोशल सेफ्टी नेट नहीं था। हालांकि अब हो चुका है, अब सरकार कई तरह की स्कीम्स लेकर आई है, जैसे वृद्धावस्था पेंशन हो गई, या फिर कोई अगर महिला विधवा है तो उसको पेंशन दी जाती है, उसको पैसे दिए जाते हैं। जो बच्चे जिनके माँ बाप नहीं है उनको पढ़ने के लिए सुविधाएं दी जाती है, स्कॉलरशिप्स दी जाती हैं। मोस्टली सारी सरकारें, स्टेट गवर्नमेंट्स इस तरह की स्कॉलरशिप्स लेकर आई हैं और वो राजस्थान में भी आ चुकी हैं। तो अब ये कहना कि मौताणे की जो डिमांड है वो जस्ट है, ये ठीक नहीं होगा। अगर कहीं पर कोई इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट में किसी की मौत होती है तो उसके लिए भी कॉम्पनसेशन है प्रॉपर। हाँ, लेकिन जो इस तरह के केसेस हो जाते हैं कि एक्सीडेंट के केस में डेथ हो गई तो वहां पर भी इंश्योरेंस पे आउट होता है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि लोग कोर्ट कचहरी इंश्योरेंस यहां तक जाना ही नहीं चाहते हैं। लोग चाहते हैं कि हम तो मौके पर वहीं का वहीं सेटलमेंट करें, कैश में हमें हाथों हाथ मिल जाए। तो ये चीज़ अब मॉडर्न society में चल नहीं सकती है। इसके उपरांत अगर हम हमारा कानून देखें तो वहां पर dead body की भी कुछ राइट्स हैं, ऑल्दो ये एक्सप्लिसिटली कहीं मेंशन नहीं है कि जैसे एक मृत व्यक्ति की या फिर एक dead body की क्या राइट होगी, तो इसके लिए कोई स्पेसिफिक लॉ नहीं है भारत में, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजमेंट्स के अनुसार हम ये राइट्स को डिराइव कर सकते हैं। जैसे 1989 में केस हुआ था Parmanand Katara versus Union of India, तो इस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि that there is right to life, fair treatment and dignity and It extends not only to a living person but also to his dead body. यानी कि राइट टू लाइफ और जो डिग्निटी है वो आपके जिंदा रहने तक नहीं बल्कि आपके मरने के बाद भी आपकी dead body का भी थोड़ा सम्मान होना चाहिए, उसके साथ आप असम्मानीय तरीके से व्यवहार नहीं कर सकते। तो कहीं ना कहीं ये आर्टिकल 21 का ही एक एक्सटेंशन है या उसी से एक डिराइव्ड राइट हो जाएगी। इसके अलावा नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने इसको लेकर कुछ गाइडलाइंस और एडवाइजरीज जारी कर रखी हैं कि dead body के साथ पुलिस प्रशासन किस तरह से व्यवहार करे। उसमें भी ये बात कही गई है that you should uphold the dignity and protect the rights of the dead. उसमें बात साफ लिखी गई है कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए बॉडी के खिलाफ, उसके जैसे भी समाज के या फिर उसके धर्म के रूल्स एंड रेगुलेशन थे उसके अनुसार इसका क्रियाक्रम अंतिम संस्कार होना चाहिए, कोई फिजिकल एक्सप्लॉयटेशन ना करे बॉडी का, टाइमली बेरियल और क्रिमेशन, ये भी उस गाइडलाइन के अंदर लिखा हुआ है। ये एनएचआरसी की सारी गाइडलाइंस है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर कोई क्राइम के केस में शरीर मतलब, अ, मृत्यु हुई है किसी की तो जस्टिस भी जरूरी है। मान लो कि कोई अनजान लाश मिल गई कहीं पर, तो पुलिस ये नहीं कह सकती कि ये तो अनजान लाश है, इसको छोड़ो, दफना दो, मामला खत्म। नहीं, केस रजिस्टर करना, मौत क्यों हुई उसकी जांच करना, ये प्रशासन और पुलिस की जिम्मेदारी है। और अगर कोई विल है तो उस विल को भी कैरी आउट करना जरूरी है। dead body का किसी भी प्रकार का डेफेमेशन या फिर उसकी ब्रीच ऑफ प्राइवेसी भी नहीं होनी चाहिए। ये सारे कानून एनएचआरसी के गाइडलाइंस के अंदर बताए गए हैं। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसमें लाइक जरूर करें, कमेंट करें, अपने व्यू पॉइंट इस बारे में रखें। अगर आपको एनसीईआरटी का बेसिक फाउंडेशन कोर्स करना है तो हम ये स्टार्ट कर रहे हैं सेवन्थ अगस्त से। इस कोर्स को लेकर आ रहे हैं हमारे अपने pathfinder के faculties. It is going to start from seventh August. और अगर आप NCERT foundation plus GS Udaan batch को लेना चाहते हैं then you can avail it for twelve thousand rupees. Only NCERT batch आपको पांच हजार रुपए में अवेलेबल हो जाएगा। तो जो लोग UPSC की तैयारी बिल्कुल बेसिक लेवल से करना चाहते हैं उनके लिए ये कोर्स अच्छा है। समुद्र मंथन टेस्ट सीरीज हमारी होती है, हम हर संडे को एक टेस्ट रखते हैं। तीस जुलाई को ये वाला टेस्ट आ रहा है। Unacademy के प्रीवियस टॉपर्स के इंटरव्यूज आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर। पर्सपेक्टिव सीरीज जिसमें हम आपको 360 डिग्री व्यू देते हैं टॉपर्स का, वो भी आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर। Do subscribe to our social media handles and you can also download the PDF from here. Thank you very much, have a great day.